जय श्री राम सभी भक्तों को, जय माता की। फिर एक नई वीडियो के साथ हाजिर हो गए हैं और आज की जो हमारी वीडियो है इसमें आप बताइए, जैसे कि हनुमान चालीसा के क्या सौ पाठ करने ही अनिवार्य होते हैं, जरूरी होते हैं, उन्हीं से क्या हनुमान जी की कृपा या फिर अपनी मनोकामना पूर्ति होती है, या उससे कम भी अगर हम कोई पाठ कर सकते हैं, करते हैं हनुमान चालीसा का, तो कितनी बार करना चाहिए, क्या उससे भी उतना ही लाभ मिलेगा? आज की वीडियो इसी विषय पे होने वाली है, हमारे साथ अंत तक बने रहना, तभी आपको सारी वीडियो समझ में आएगी। अगर वीडियो अच्छी लगती है तो लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। चैनल पे अगर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन है उसको प्रेस कर दें ताकि आने वाली हर एक वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले ही आपके फोन में पहुंच जाए। चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। जय श्री राम।
जय श्री राम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता की। ये बात तो सच्चाई है, मन में इस प्रकार का संदेह उत्पन्न होता है कि कई बार हनुमान चालीसा में हम ये ये चीज देखते हैं कि जो सतबार पाठ कर कोई छूटी बंदी महासुख हुई। देखिए सच्चाई है, हनुमान चालीसा का पाठ करने से हर प्रकार की समस्या से, हर प्रकार की प्रॉब्लम से, हर प्रकार की मुसीबत से आपको राहत तो मिलेगी। अगर आप भगवान का ध्यान करोगे, पूजा करोगे, पाठ करोगे और सच्चे मन और अंतर की आत्मा को जोड़कर करोगे तो वो चीज आपको प्राप्त जरूर होगी। क्यों नहीं प्राप्त होगी? क्या उसके अंदर क्या भगवान के नाम का सिमरन नहीं है? क्या जिस जो गोस्वामी तुलसीदास जी जब मुसीबत में थे तब उन्होंने हनुमान चालीसा की रचना करी, तो आप सोचो क्या उन्होंने वो हर प्रकार के बंधनों से मुक्त नहीं हुए? जब मुगलों ने उनको चक्कर जेल में डाल दिया तो हनुमान चालीसा की उन्होंने जब रचना करी तो हनुमान जी की कृपा उनके ऊपर साक्षात हुई। तो उसी प्रकार से अगर आप हनुमान चालीसा का पाठ नित्य करते हो तब भी उसका फल प्राप्त होता है। अगर रोज करते हो, मान लो दो तीन चार पाठ करते हो तब भी उसका फल प्राप्त होता है।
साथ करते हैं।
अगर आप सौ बार पाठ नहीं कर सकते तो सात बार भी हनुमान चालीसा का फल अगर आप करोगे तो प्राप्त होगा। अब मन में यह संदेह हो जाता है कि कई बार सात बार का भी समय नहीं होता, तो तीन बार हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए। हनुमान चालीसा का पाठ एक अमृत तुल्य पाठ है, एक शक्तिशाली पाठ है। वह पाठ के अंदर छुपी है अपार शक्ति, उसकी एक एक चौपाई, एक एक दोहे में शक्ति है, प्रभावित होती है। देखिए क्या बुद्धिहीन तनु जान के सुमरे पवन कुमार, बल बुद्धि विद्या देव मई हरु कलेश विकार।
हरो कलेश विकार।
हमारे घर हमें बुद्धि प्रदान दीजिए हे पवन कुमार, विवेक दीजिए, शक्ति दीजिए और हमारे घर के हर प्रकार के क्लेश को दूर कीजिए। हमारे घर में किसी भी प्रकार का क्लेश ना हो, किसी भी प्रकार की आपदा ना हो। अब ना से रोग हरे सब पीरा, जपत निरंतर हनुमत बीरा। जो व्यक्ति हनुमान जी का स्मरण करता है, हनुमान चालीसा का पाठ करता है, डेली करता है, रोज करता है, नित्य नियम से करता है, सुबह शाम करता है, दिन के समय करता है, दोपहर को करता है, रात को करता है, रात्रि को सोते वक्त करता है, तो उसे हर प्रकार की कृपा की प्राप्ति होती है। हनुमान जी की छत्र छाया का वो पात्र बनता है, हनुमान जी की कृपा उनके ऊपर सदैव बनती है। हनुमान जी के वीर, हनुमान जी के वीर उस भक्त की रक्षा करते हैं जो नित्य नियम हनुमान जी का पाठ करता है, हनुमान चालीसा का पाठ करता है। जब गोस्वामी तुलसीदास जी ने हनुमान चालीसा की रचना करी, तब उन्होंने देखा कि आगे आने वाले समय में इस प्रकार की मुसीबतें, लोग विरोधाभास में रहेंगे, जो लोग तरक्की करेंगे तो दूसरे लोग जलेंगे, तो और ऐसे समय पर स्वयं एक शक्तिशाली रामदूत अवतारी ही हैं जो आपकी रक्षा कर सकते हैं कलयुग के अंदर। तो गोस्वामी तुलसीदास जी ने देखा जब मुगल साम्राज्य का जो राजा था उसके अंदर अहंकार आ गया चमत्कार के लिए, तो हनुमान जी के जो वीर थे वानर रूप के, वो आकर गोस्वामी तुलसीदास जी को उन बंदरों से मुक्त हो जाते हैं, मुक्त कर देते हैं। तो आप सोचो, हनुमान चालीसा की रचना करी, इन चालीस दोहों के अंदर है अमृत तुल्य कार्य है। जो यह पढ़े हनुमान चालीसा होए सिद्ध साखी गौरी सा।
ठीक, सच।
मानो उसको हर प्रकार की सिद्धियों की प्राप्ति भी होगी, उसको हर प्रकार के मन में उसकी शक्ति उत्पन्न होगी, मन में दृढ़ विश्वास रूपी शक्ति। हनुमान जी दृढ़ संकल्प है। हनुमान जी को आप कमजोर ना समझो। हनुमान जी जिस अपने हर कार्य को, जिस भी कार्य को ठान लेते हैं उसको पूर्ण नहीं करके छोड़ते हैं और उस कार्य को कभी करने में पीछे नहीं हटते। कभी भी आप कभी भी देख लेना, प्रभु श्री राम ने जब लक्ष्मण जी के प्राण बचाने के समय पर जब देख ला, सुसैन ने कहा कि अब तो ये बचेगा ही नहीं, अगर सुबह तक संजीवनी ना आई तो आप चार भाइयों में से तीन ही रह जाओगे। तब हनुमान जी, प्रभु श्री राम ने किसी और की तरफ ना देखकर सिर्फ हनुमान जी की तरफ देखा। तो हनुमान जी ने कभी हनुमान प्रभु श्री राम के आगे कभी ऐसे सिर नहीं उठाया, लेकिन उस दिन हनुमान जी का सिर ऐसे था कि मैं इस काम को करने के लिए आतुर हूं। दृढ़ संकल्प हमारे अंदर अगर दृढ़ संकल्प प्राप्त करना है, अगर आप चाहते हो कि आपके अंदर भी अपार शक्ति छुपी है और उस शक्ति को आप दृढ़ रूप में बनाना चाहते हो, विश्वास रूप में बनाना चाहते हो, तो हनुमान चालीसा से बड़ी शक्ति कहीं नहीं। हनुमान चालीसा एक दिव्य मंत्र माना जाता है। जो भक्त इसका नित्य जाप करता है उसके घर के अंदर किसी भी प्रकार की मुसीबत नहीं होती, परिवार सुख में रहता है, रोड का एक्सीडेंट नहीं होता, किसी भी प्रकार की उसके आपदा नहीं आती, कोई मुसीबत नहीं आती, कोर्ट कचहरी के चक्करों में नहीं बढ़ता, किसी तरह के मानो पर तकलीफों में नहीं आता, जो नित्य हनुमान चालीसा का पाठ करता है।
आपदा।
और जब हनुमान चालीसा का नित्य पाठ करता है तो उसके मन के अंदर अपार शीतलता भी रहती है, क्योंकि उसे विश्वास होता है अपने इष्ट के ऊपर।
देखिए, जब आपका ये मंत्र सिद्ध हो जाता है, हनुमान चालीसा पढ़ते वक्त बहुत से भक्त का हिलना भी बहुत होता है। जब वो हनुमान चालीसा पढ़ते हैं, कोई लय में पढ़ते हैं, लेकिन हनुमान चालीसा को मैंने एक वीडियो बना रखी है कि किस रूप में पढ़ना चाहिए, किस तरीके से पढ़ना चाहिए, किस समझ से पढ़ना चाहिए। उस वीडियो को जरूर देख लेना आप, तो आपको पूरी जानकारी समझ में आएगी कि आपको हनुमान चालीसा को किस तरीके से पढ़ना चाहिए और अब हनुमान चालीसा से किस प्रकार से हम कृपा प्राप्त सकते हैं। अगर आप सौ पाठ नहीं कर सकते तो सात पाठ में भी उतना ही फल है जितना सौ पाठ में है।
भाव से करें।
लेकिन कब? जब अंतर की आत्मा प्रभु के चरणों से जोड़ी जाए, तब तब वो फल जो है आपका अपने आप ही दुगना बन जाएगा।
दुगना हो
तो इस प्रकार से आप हनुमान चालीसा का पाठ कीजिए, सेवन कीजिए और उसके बाद जब आप अपने मुख से सेवन करोगे, बहुत सारे भक्तों के मन में ये संदेह रहता है जी मेरे को पढ़ना नहीं आता, मैं मोबाइल से सुन लूं। तो मोबाइल से सुनकर लेकिन मुंह से बोलना सीखिए, धीरे धीरे याद हो जाएगा तो आपको बोलना सीखना चाहिए।
याद भी हो जाती।
लेकिन उसके बाद भी अगर जब आपको आ गया फिर मोबाइल से नहीं सुनना चाहिए, क्योंकि आपका खुद का परिश्रम की आवश्यकता है, आपके खुद के परिश्रम की आवश्यकता है। बहुत सारे भक्तों के मन में ये भी रहता है कि उनको पढ़ना तो आता है लेकिन वो पढ़ते नहीं है। तो आप मोबाइल के जरिए से नहीं, आप अपने मुख से पढ़िए। जब मुंह का थूक सूखता है, मुंह से अंतर आवाज निकलती है, आत्मा राम जागृत होता है, तब परमात्मा से लगन भी लगती है। तभी कहते हैं कि लगन तुमसे लगा बैठे, जो होगा देखा जाएगा।
जो होगा देखा जाए।
ये और तुम्हें अपना बना बैठे, जो होगा देखा जाएगा। ये तो हमें पता था कि हमारे साथ क्या होना है, हमारे जीवन में क्या है, क्या संघर्ष है, लेकिन तुम्हें अपना बना बैठे ये भी देखा जाएगा, क्योंकि परमात्मा की कृपा उन्हीं के ऊपर होती है जिसके अंदर दृढ़ विश्वास अपने इष्ट के प्रति पूर्ण होता है। तो बोलिए जय सीताराम, जय श्री बालाजी महाराज, जय माता।